डियर स्टूडेंट, अभी जो मैं एक प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूं वो जेईई मेंस 2021 में पूछा गया है। मैट्रिसेस टॉपिक का एक क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को आप विद इन फाइव सेकेंड सॉल्व कर सकते हैं अगर आपने मेरा रोटेशनल matrix वाला लेक्चर देखा है। अगर आप उस कॉन्सेप्ट को नहीं जानते हैं तो भी आप इसको सॉल्व कर लेंगे, लेकिन कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी होगा। हेलो बच्चों, मैट्रिसेस टॉपिक पे ही जेईई मेंस मार्च 2021 का ये बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम है। Let A is equal to this column vector and B is equal to this column vector, be two two by one matrices, matrices कहिए या कॉलम वेक्टर कहिए, with real entries such that A is equal to x times B, where x is equal to this two by two matrix and k belongs to real number. If a1 square plus a2 square is equal to this and k square plus 1 b2 square is not equal to minus 2 b1 b2, then the value of k is. अब ये क्वेश्चन देखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगता है, साथ ही साथ ये सब जो कंडीशन दे रखा है ये भी आपको और डराता है, लेकिन इस क्वेश्चन को आप चाहें तो विद इन फाइव सेकेंड सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने मेरा रोटेशन मैट्रिसेस वाला लेक्चर देखा है ना, अगर आप उस लेक्चर को अच्छे से समझ गए हैं तो इस क्वेश्चन को देखते ही आप बता देंगे कि के की वैल्यू क्या होगी। अगर आपको वो रोटेशन मैट्रिसेस वाला कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, अगर आपने वो नहीं समझा है, तो इस क्वेश्चन को जब आप रूटीन मेथड से करने जाएंगे तो सॉल्व कर लेंगे, लेकिन टाइम लगेगा। तो अब देखिए रोटेशन matrix के कॉन्सेप्ट का यूज़ करके कैसे मैं एक मिनट में इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। वहाँ मैंने बताया था कि अगर आपको इस तरह का कोई matrix दे रखा हो, cos theta minus sine theta, फिर यहाँ पे है साइन थीटा, फिर यहाँ पे है कॉस थीटा, तो इस matrix का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि आप अगर एक कॉलम वेक्टर ले लेते हैं, मान लेते हैं कि कॉलम वेक्टर यहाँ पर बी है, तो इस बी कॉलम वेक्टर को अगर आप इस matrix से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको एक नया कॉलम वेक्टर मिलेगा। वो कॉलम वेक्टर जो है, अगर आप उसको एक टू डायमेंशनल वेक्टर की तरह ट्रीट कर रहे हैं तो थीटा एंगल से रोटेट हो गया है और कुछ नहीं हुआ है। ये चीज़ मैंने काफ़ी डिटेल में उस आधे घंटे के लेक्चर में समझाया था कि आप क्या करते हैं, आप एक बी कॉलम वेक्टर लेते हैं, उस कॉलम वेक्टर को इस matrix से मल्टीप्लाई करिएगा तो आपको अल्टीमेटली एक नया कॉलम वेक्टर ए मिल जाएगा। इस ए वेक्टर और बी वेक्टर में क्या रिलेशन होगा कि ए वेक्टर जो है वो थीटा एंगल से आप घुमा दीजिए बी वेक्टर को, आपको ए वेक्टर मिल जाएगा। अब इसमें एक चीज़ और हो सकता है कि अगर मैं इस पूरे matrix को आर से मल्टीप्लाई कर दूं, आर कोई स्केलर है उससे मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि मैंने क्या किया कि एक matrix था मेरे पास cos theta minus sine theta, sine theta cos theta, ठीक है, ये matrix था जिसको मैं रोटेशन matrix बोलता हूँ। और ध्यान रखिए ये जो है ये ऑर्थोगोनल matrix है, ये मैंने ऑर्थोगोनल matrix वाले चैप्टर में ही डिटेल में समझाया था इस matrix के बारे में। तो मान लीजिए कि ये matrix मेरे पास है, अब इस पूरे matrix को मैं एक स्केलर are से मल्टीप्लाई करता हूँ। आर से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या हुआ कि आर यहाँ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ भी होगा, आर यहाँ भी आएगा, यहाँ भी आएगा, यानी कि सब जगह आप आर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो बेटा आर तो सब जगह अंदर में घुस जा। अब आप देखिए कि कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, मान लीजिए कि एक्स प्लस आई वाई, तो उसको हम लोग ट्रिगोनोमेट्रिक फॉर्म में कैसे लिखते हैं, r cos theta plus i sine theta. यानी कि अगर कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है x प्लस आई वाई तो आर कॉस थीटा क्या हो जाएगा, x के बराबर हो जाएगा, हो गया ना उसका real part. Minus r sine theta है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वाई हो गया, ये वाई हो गया, ये एक्स हो गया। यानी कि इस तरह के matrix को हम लोग ऐसे भी लिख दें, एक्स माइनस वाई, यहाँ आ जाएगा वाई, यहाँ आ जाएगा एक्स। अब ये सब मैंने डिटेल में अपने उस लेक्चर में समझाया है, मैं बस यहाँ पे उसको रिवाइज कर रहा हूँ। तो ये जो टू बाई टू ऑर्डर का matrix हुआ ना, x minus y y x, ये matrix बेसिकली एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर है, एक्स प्लस आई वाई। तो आप ये matrix में, में काम करिए या आप x प्लस आई वाई ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है उससे काम करिए, दोनों सेम है, दोनों इक्विवेलेंट हैं। अब इस क्वेश्चन में कौन सा matrix दे रखा है, वन माइनस वन वन के। तो ये जो matrix है उस matrix को आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं बी से, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो matrix है ये complex number x plus i y के बराबर है, उस कॉम्प्लेक्स नंबर को आप बी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली क्या हो गया, देखिए x minus y y x है, तो यहाँ पे क्या है वन माइनस वन वन के, तो के की जगह आप यहाँ पर अगर वन रख दीजिएगा तो जो क्वेश्चन में matrix दे रखा है वो क्या हो जाएगा, वन माइनस वन वन वन। और ये किस कॉम्प्लेक्स नंबर के बराबर है, ये है one plus i into one, इस कॉम्प्लेक्स नंबर के बराबर है। इस कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस कितना है, रूट टू है। यानी कि आप चाहें तो इस वन माइनस वन वाले matrix को ऐसे भी लिख सकता हूँ, रूट टू अंदर में कर दीजिए cos pi by four minus sine pi by four, यहाँ आ जाएगा साइन पाई बाई फोर, यहाँ आ जाएगा कॉस पाई बाई फोर, बिल्कुल लिख सकते हैं। देखिए मैंने क्या किया, one minus one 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 है, के की वैल्यू यहाँ पर वन होगी क्योंकि वन रखिएगा तभी ये आपको x प्लस आई वाई इस फॉर्म में मिलेगा। तो ये one minus one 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 क्या हो जाएगा, इसको ऐसे लिख सकते हैं root two cos pi by four minus sine pi by four sine pi by four cos pi by four, ऐसे लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, a is equal to x times b, तो इसको हम लोग ऐसे लिख दें a is equal to x, x क्या हो जाएगा वन बाई रूट थ्री तो है ही, और ये वाला रूट टू यानी कि रूट टू अंदर में आ जाएगा cos pi by four minus sine pi by four, और ये क्या हो जाएगा साइन पाई बाई फोर, यहाँ आ जाएगा cos pi by four into b vector. तो देखिए ये क्वेश्चन आपको क्या बता रहा है कि ए वेक्टर है, this is equal to root two by three this times this. अब ये क्या है, cos pi by four minus sine pi by four, ये बेसिकली आपको बता रहा है कि बी वेक्टर को आप पाई बाई फोर डिग्री से रोटेट कर दीजिए और रूट टू बाई थ्री ये एक स्केलिंग फैक्टर है, यानी कि उसके मॉडुलस को घटाने बढ़ाने वाला फैक्टर है, उससे घटा बढ़ा दीजिए। आपने क्या किया, बी वेक्टर को रोटेट किया और इस root two by three factor से स्केल डाउन कर दिया, तो मॉडुलस ऑफ ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, two by three times modulus of B square हो जाएगा। वही देखिए क्वेश्चन में भी दे रखा है। तो ये सारा चीज़ बिल्कुल जिगसॉ पजल की तरफ फिक्स हो जाएगा अगर आपको Rotation मैट्रिसेस का कॉन्सेप्ट क्लियर है। और वो जो लेक्चर मैंने Rotation मैट्रिसेस का बनाया था, लास्ट ईयर बनाया था, तो मैंने कभी नहीं सोचा था कि जेईई मेंस में इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा। और जिन बच्चों का वो वाला कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होगा Rotation Matrix का, तो वो तो देखते ही बता देंगे कि अरे भाई वन माइनस वन वन है, यहाँ अगर हम लोग वन रख दें तो ये जो क्या है, ये matrix कर रहा है पाई बाई फोर डिग्री से बी वेक्टर को रोटेट कर रहा है। इस matrix का जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वन प्लस आई, उसका मॉडुलस रूट टू है, तो वो रूट टू और यहाँ वाला रूट थ्री मिल गया, यानी कि जो ए वेक्टर है उसका modulus root two by three times B vector का मॉडुलस होगा, यानी कि मॉडुलस का स्क्वायर करने पे ये टू बाई थ्री आ जाएगा। तो खटाखट ये क्वेश्चन जिगसॉ पजल की तरफ फिक्स हो जाएगा। आंसर इसका हो जाएगा k is equal to one. Within half a minute आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? क्योंकि देखिए मैंने इस matrix one minus one one k, k की जगह वन कर दिया, जैसे ही के की जगह हमने वन किया, इस matrix को ऐसे लिख सकते हैं root two times cos pi by four minus sine pi by four sine pi by four cos pi by four. तो ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा रूट टू बाई थ्री, ये चीज़ तो फैक्टर रहेगा ही, अंदर में आ गया ये cos pi by four minus sine pi by four, और यहाँ पर है बी वेक्टर। तो आपको दिख रहा है कि जो बी वेक्टर है उसको हमने पाई बाई फोर एंगल से रोटेट किया और उसको स्केल डाउन किया, उसके मैग्नीट्यूड को रूट टू बाई थ्री के फैक्टर से कम किया, तो हमें ए वेक्टर मिल गया। यानी कि ये बी वेक्टर है, ये ए वेक्टर है। क्वेश्चन क्या दे रखा है, A is equal to X times B. तो देखिए बी वेक्टर को आपने ऐसे रोटेट किया पाई बाई फोर डिग्री से, तो आप ए वेक्टर पे पहुंच गए। ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड छोटा है क्योंकि ये जो एक्स है ना, एक्स में क्या क्या आ गया, एक तो वन बाई रूट थ्री पहले से था और हमने एक रूट टू किया, फिर अंदर में किया cos pi by four minus sine pi by four, यहाँ पे किया साइन पाई बाई फोर, यहाँ पे किया कॉस पाई बाई फोर। तो बी वेक्टर को आप एक्स वेक्टर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। एक्स वेक्टर ये है root two by three into this rotation by pi by four. तो रोटेट कर दीजिए पाई बाई फोर से, तो आप ए वेक्टर पे पहुंच गए, और रूट टू बाई थ्री इस फैक्टर से उसके मैग्नीट्यूड को कम कर दीजिए, तो ए वेक्टर बेचारा थोड़ा सा छोटा हो गया, ठीक है। तो आपको ए वेक्टर मिल गया। अब इसका स्क्वायर कर दीजिएगा तो modulus of A vector square क्या हो जाएगा, two by three times modulus of B vector square, वही क्वेश्चन में दे रखा है। तो आंसर हो गया के इज इक्वल टू वन। अब मेन मुद्दे पे आते हैं कि ये जो दे रखा है ना कंडीशन, इसका क्या यूज है।
अब तक मेरी समझ में तो इस कंडीशन का कोई यूज़ नहीं है, ये सुपरफ्लुअस कंडीशन है। सुपरफ्लुअस इसलिए है कि अगर मैं आपको ऐसा बी वन बी टू दे दूं जो इसको सेटिस्फाई नहीं भी करता है तो भी ये के की वैल्यू वन ही आ रही है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि बी वेक्टर जो बी वन बी टू वाला है, ये ऐसा कुछ वेक्टर है, ये है वन माइनस वन। तो अगर आप बी वन को वन लीजिएगा, बी टू को माइनस वन लीजिएगा, तो देखिए नॉट इक्वल टू सेटिस्फाई नहीं होगा, दोनों इक्वल हो जाएगा। के की वैल्यू वन है तो क्या हो जाएगा, के स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा टू, बी टू स्क्वायर क्या हो जाएगा into one, this is equal to minus two B one है ना, तो minus two into B one हो जाएगा माइनस टू, और बी टू है माइनस टू, यानी कि इधर भी हो गया टू, यानी कि एल एच एस भी हो गया टू, आर एच एस भी हो गया टू, यानी कि इक्वल हो गया। यानी कि मैं तो इस कंडीशन को वायलेट कर रहा हूँ, तो इस कंडीशन को मैं वायलेट भी करूँ तो भी answer k equal to one ही आता है। आप चेक कर लीजिएगा कि अगर मैं के इक्वल टू वन यहाँ पर पुट कर दूं और बी वन बी टू को मैं वन माइनस वन लूँ, B one B two one minus one है तो ए वन ए टू यहाँ पर के की जगह वन करके और पूरा matrix मल्टीप्लिकेशन करिएगा तो ये आ जाएगा वन बाई रूट थ्री यहाँ पर आएगा और यहाँ आ जाएगा टू और ज़ीरो आ जाएगा। तो इसको जब आप A one square plus A two square करिएगा फोर बाई थ्री हो जाएगा and this will be equal to two by three times B one square one plus B two square one. देखिए सेटिस्फाई हो रहा है, यानी कि क्वेश्चन के सारे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। ये सेटिस्फाई हो गया, के इक्वल टू वन आ गया जब मैंने इस कंडीशन को वायलेट किया है तब भी, यानी कि ये वाला जो कंडीशन है सुपरफ्लुअस कंडीशन है। मुझे लगता है कि ये जो कंडीशन है ना, अगर आप रूटीन बिल्कुल लंबा वाला मेथड यूज़ करिएगा तो आपके कैलकुलेशन को सिंप्लीफाई करने के लिए आपको दे रखा है, क्योंकि अगर आप रूटीन मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, आप एल एन वेल एन का सोल्यूशन देखिएगा, एल एन का रेजोनेंस का किसी भी कोचिंग मटेरियल का सोल्यूशन देखिएगा तो उसमें काफ़ी गंदा उन्होंने बहुत ही लंबा एल्जेब्राइक मेथड से सॉल्व किया है, फिर यूज़ किया है कि अच्छा this can not be equal to this, दो दो फैक्टर है तो बोला कि this can not be equal to zero, तो it means k is equal to one, कुछ कुछ करके लास्ट में के इक्वल टू वन कर दिया है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो कंडीशन है इसका कोई यूज़ नहीं है। अगर ये कंडीशन वायलेट भी हो जाए तो भी ये क्वेश्चन सही रहेगा, के का आंसर वन ही आएगा। तो ये तो हुआ इस क्वेश्चन को करने का सुपर फास्ट तरीका। अगर आपने Rotation मैट्रिसेस या ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस के कॉन्सेप्ट को और मेरे उस लेक्चर को डिटेल में देखा है तो आप विद इन टेन सेकेंड्स देखते ही बता दीजिएगा कि के की वैल्यू वन है। अगर आपको वो नहीं पता है तो रूटीन मेथड में जब इसको सॉल्व करिएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ ए वन ए टू लिखिएगा, ठीक है लिख दो, A is equal to x times B vector है तो यहाँ हो जाएगा one by root three, one minus one, फिर वन, फिर के आएगा, फिर यहाँ पर आएगा बी वन बी टू। आप इससे लिख सकते हैं कि A one this is equal to हो जाएगा one by root three times B one minus B two, फिर यहाँ से आप लिख सकते हैं A two is equal to one by root three B one plus K times B two, और जब आप करिएगा A one square plus A two square, इधर का स्क्वायर करिएगा तो one by three one by three आ जाएगा, तो हो जाएगा A one square plus A two square this is equal to one by three. फिर इसका स्क्वायर करिए, फिर उसको ऐड करिए, पूरा घिचर पिचर कुछ कुछ कैलकुलेशन करिएगा, फिर थोड़ा सा उस कंडीशन को यूज़ करिएगा जिसको मैं सुपरफ्लुअस रिडंडेंट बोल रहा हूँ, उसका यूज़ करिएगा, तो आपको अल्टीमेटली लास्ट में आंसर मिल मिल जाएगा कि हाँ के की वैल्यू वन होनी चाहिए। वो भी मिलता नहीं है, बस सोल्यूशन में देख लेते हैं कि हाँ भाई अगर के इक्वल टू वन डालते हैं तो ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो के की वैल्यू वन हो गई। वो तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, अगर आप इसी कंडीशन में के की वैल्यू वन यहाँ कर दीजिए, क्योंकि देखिए B one minus B two है, यहाँ B one plus K B two है, और आप रिलेशन में देख रहे हैं कि A one square plus A two square जो हम लोग करते हैं तो आर एच एस में सिर्फ B one square plus B two square ही आता है, क्रॉस टर्म तो नहीं है, बी वन बी टू वाला कोई टर्म नहीं है। लेकिन इस रिलेशन से आप देख रहे हैं कि क्रॉस टर्म भी आ रहा है। कौन कौन सा आ रहा है, यहाँ से आ रहा है B one minus B two से कौन सा cross term, minus two B one B two, और यहाँ से आ रहा है plus two K B one B two. हम लोग चाहते हैं कि क्रॉस टर्म नहीं आए, यानी कि अगर k की वैल्यू वन हो जाए, यहाँ पर k की वैल्यू अगर वन हो गई तो ये minus two B one B two और plus two B one B two cancel कर जाएगा। ठीक है, आप यहाँ से भी देखिए कि अगर k की वैल्यू वन हो जाती है यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, B one minus B two और यहाँ हो जाएगा B one plus B two, ये हो गया ना। तो जब स्क्वायर करिएगा तो यहाँ से आएगा minus two B one B two, यहाँ से आएगा plus two B one B two, दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो आपको A one square plus A two square जो है वो two by three times B one square plus B two square मिल जाएगा। तो यहाँ से भी आपको लग जाना चाहिए कि हाँ भाई के का आंसर तो वन ही होगा, आपको इसके आगे बढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। तो यहीं से आप देख करके बता दीजिए कि के की वैल्यू वन हो गई। तो इस मेथड में भी आप देख रहे हैं ये वाला जो कंडीशन दे रखा है ना, इसका यूज़ मैंने नहीं किया, तो ये कंडीशन रिडंडेंट है, क्योंकि मैंने अभी आपको दिखाया ना कि बी वन बी टू अगर मैं ऐसा भी वैल्यू ले लेता हूँ जिसमें ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, तब भी पूरा क्वेश्चन बिल्कुल सही रहता है। और Rotation Matrix का कॉन्सेप्ट यूज़ करके आप देखते ही बता दीजिए कि के की वैल्यू वन होगी।